आप हैं Bihar Samvaddata के साथ और मैं हूं मनोज चतुर्वेदी। जयप्रकाश नारायण आप सब जानते होंगे, बिहार के सारण जिले के सिताब दियरा गांव में उनका जन्म हुआ था और हम पिछले चार दिन पहले जब वहां पहुंचे थे ये दिखाने के लिए, ये देखने के लिए कि आखिर उनका गांव किस तरीके का है और जहां सिताब दियरा गांव में जयप्रकाश नारायण सामाजिक संस्थान बना है वो किस हालत में है। जयप्रकाश नारायण जिस घर में जन्म लिए थे, जिस घर में पैदा हुए थे, वो घर आज किस अवस्था में है, ये सब कुछ आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। पहले हम आपको दिखाते हैं कि जो नया जयप्रकाश नारायण सामाजिक संस्थान बना है उसकी क्या रूपरेखा पूरी सरकार के द्वारा तैयार करके उस गांव को समर्पित की गई है। जयप्रकाश नारायण की जन्म स्थली लोकनायक जयप्रकाश नारायण राष्ट्रीय स्मारक सिताब दियरा लाला टोला सारण, ये सामने का आप देख रहे हैं ये स्मारक इनका है और स्मृति भवन ये बनाया गया है। सारण जिले में पड़ता है और एक ऐसा ही ट्रस्ट और स्मारक बलिया में भी है जो उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है। और अभी हम आपको जो दिखा रहे हैं कि एक तरफ उत्तर प्रदेश है और एक तरफ बलिया, एक कदम का ये फासला है। और हम भीतर जरा सा आपको ले चलते हैं जहाँ वो रहते थे, जो उनका पुराना मकान है। ये वो घर है जयप्रकाश जी का, सम्पूर्ण क्रांति का नारा, ये उनका बिस्तर हुआ करता था। इसी पर ये बिस्तर आप जो देख रहे हैं, इस पर ही 1908 अक्टूबर उन्नीस को उनका महाप्रयाण हुआ था और वो इस दुनिया को छोड़ दिया था उन्होंने। जिस मग्गे में वो पानी पीते थे, आप ये देख लीजिए, और क्या चीज़ें थी उनकी। एक तरह से कह लीजिए कि फ़कीरी जो थी, ये हम आपको दिखा रहे हैं। ये शॉल एक तरह से कह लीजिए, और उन चीज़ों में कुछ भी बदलाव नहीं हुआ किया गया है। जो भी चीज़ें उस समय थीं आज भी उसी तरीके से हैं वो। और मैं ऊपर कहूँगा विकास ज़रा दिखाइए इसको, वो खपड़ैल का घर। अभी जब बिजली आई है तो बिजली की थोड़ी सी व्यवस्था हुई है, वरना जहाँ इनका पूजा स्थल। और आप समझ सकते हैं कि जिसने देश को संपूर्ण क्रांति का नारा दिया उसका ये मकान किस तरीके का है। सब कुछ संजो के जब स्मारक ये बना, उस समय परिवार में जो भी होगा, ये छोटे-छोटे सब सामान, ये जात जिसको कहते हैं हम, देखिए उस समय का उनके घर में ये सिलवट लोढ़ा, चीज़ें अब बिखरने लगी हैं। लेकिन देखिए उस समय जो चारपाई थी ये घर के जो देखिए उनकी माता जी का सब कुछ, जो ये छठ पूजा से लेके जो भी सामान सब था, एक एक चीज़ें हम आपको दिखा रहे हैं। और ये ये सबसे बड़ी चीज़ देखिए, उस समय के ये बटखरे, ये मैं कहूँगा ज़रा सा विकास से कि विकास इसे दिखाइए। ये देखिए कितना ग्राम ये है। ये देखिए सबसे छोटे वजन से लेके ये तोला है। ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको तोला, ये एक तोला, ये एक तोला का ये है, आप देख लीजिए ये। और अंत में आके देखिए उस समय का, उस समय का ये बटखरा, ये नौ तोला, तोले में उस समय वजन चलता था नौ तोला। सारी चीज़ें किस तरीके से समेट कर संग्रहालय में रखी गई हैं, लेकिन जो मूल उनका घर था उससे कहीं भी छेड़छाड़ नहीं किया गया है। भले सामने के पोर्शन पे जो है वो स्मारक बना दिया गया हो। और ये देखिए ये बैठक खाना, उस समय जिस तरीके की टाइल्स जो लगती थी, किताबें उनकी समेटी हुई हैं, बहुत सी किताबें देखिए, ये कल्याण जो है उस समय की किताबें जो हैं, सब कुछ इस तरीके से वैसे ही रखा हुआ है यहाँ पर। ये जयप्रकाश जी का बैठक बैठक कक्ष था जो हमने आपको दिखाया, ये उनका शयन कक्ष था। ये देखिए विश्राम कक्ष जो है, और जयप्रभा स्मृति भवन के नाम से इसे जाना जाता है। और अब जब से ये ट्रस्ट और ये बना, मैं बता दूं माननीय स्वर्गीय चंद्रशेखर जी जब प्रधानमंत्री बने तो सबसे ज़्यादा व्यवस्था इन्होंने इस पर की, और चंद्रशेखर जी ही जयप्रकाश जी के अनुयायियों में से एक थे। और आजकल गिने चुने जो अनुयायी हैं चंद्रशेखर जयप्रकाश जी के, वो बचे हुए हैं, जिसमें एक जो हैं उमाशंकर उमेश प्रसाद सिंह भी हैं जो पटना में रहते हैं। तो ये जयप्रकाश का संपूर्ण क्रांति के नारे का एक दृश्य। और क्या आप सभी कभी सोच सकते हैं कि वो शख्स जिसने देश के इतिहास को बदल दिया, जिसने कांग्रेस की सत्ता को नस्ताबूद करके नई सत्ता ला दिया था, उसका मकान इस तरीके का है। और आज यदि आज के समय में पाँच वर्ष के लिए यदि कोई एमएलए, विधायक और सांसद बनता है तो गाड़ियों गाड़ियों से लेकर घर उसके पास हो जाते हैं, अरबों की प्रॉपर्टी उसके पास आ जाती है, जिसके नमूने हैं आप देख ही रहे हैं आजकल के सांसद और मुख्यमंत्रियों के पास। लेकिन ये ये जो खबर है उसको दिखाने का मकसद यही है कि आप देख सकते हैं कि संपूर्ण क्रांति का नारा देने वाले जयप्रकाश नारायण का घर आज भी किस तरीके का है। जो ये सामने आप देख रहे हैं, इसे संदूक पहले कहा जाता था।
वो लकड़ी का संदूक। आप जयप्रकाश जी को क्या जानते थे उनके?
हम जब छोटे थे यहाँ पर तो हमारे रामदीन बाबा हुआ करते थे तो वो ले करके हम लोगों को आते हम लोग बच्चे छोटे छोटे थे ये किया कैसे आंदोलन में जुड़ा जाए।
जी।
आंदोलन के बाद भी इनका सक्रिय सहयोग रहा। और इस क्षेत्र के विकास के लिए वो लड़ते रहे, देश के लिए लड़ते रहे, प्रदेश के लिए लड़ते रहे। शिक्षा के प्रति हम स्त्रियों का कैसे उत्थान हो, इसी शिक्षा।
अच्छा, अब अब जब हम आ रहे थे तो देख रहे थे कि उत्तर प्रदेश में जो सड़क है वो एकदम बड़ी साफ सुथरी सब कुछ बन गई है। बिहार की सड़क को कुछ ही इलाके में देखा हमने, टूटी फूटी अभी भी है। तो क्या ये ये ट्रस्ट जो है बिहार में है, सारण जिले में पड़ता है, और एक ट्रस्ट उनका उत्तर प्रदेश में भी है, उत्तर प्रदेश में है।
जी जी, उत्तर प्रदेश इधर है।
तो अं, अंतर क्या है? दो जगह ट्रस्ट बनाने का कारण क्या पड़ गया?
अब ये तो राजनीतिक बताएंगे हाँ तो इस पर तो मैं टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन ये है कि जो भी बना है जनता के लिए, देश के लिए, प्रदेश के लिए अच्छी बात है।
राजनीतिक लोग।
इस नाते तो सब लोग आ रहे हैं, देख रहे हैं।
और हरिवंश जी की, हरिवंश जी का भी गांव यही यही है।
जी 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 जी।
हरिवंश जी भी यहीं से जो राज्यसभा के उपाध्यक्ष हैं। हम आपको बता दें कि हरिवंश जो राज्यसभा के उपाध्यक्ष हैं, प्रभात खबर के वो चीफ एडिटर भी रहे और रांची में, और उनकी भी जन्मस्थली यही है। तो इन तस्वीरों में आप देख रहे हैं किस तरीके से भव्य इमारत बनाई गई है, जहां तमाम तरीके के जो सामाजिक काम होते हैं वो इस संस्थान के अंदर होते हैं। गांव वालों को जहां तक कहा जाए तो ये बहुत बड़ी एक सौगात मिली है कि जो ये संस्थान बना है वहाँ लड़कियों की शादियों से लेकर तमाम इस तरीके के कार्यक्रम जो सामाजिक फंक्शन होते हैं, सामाजिक कार्यक्रम होता है, उसमें किए जाते हैं। और सब कुछ आके जहां हमें कमी दिखाई दी सड़क की। बिहार के क्षेत्र की जो सड़क थी वो आज भी वैसी ही आधी अधूरी रह गई है, जिस पे पिच नहीं है, सड़क पक्की नहीं है। तो आपने देखी जयप्रकाश नारायण जहाँ जन्म लिया था उन्होंने, और राजनीति में जो उथल पुथल सत्तर के दशक में हुआ था उसके मेन पुरोधा थे। और कहा करते थे कि यदि सत्ता जब तक सबसे निचले पावदान पर नहीं पहुंचेगी तब तक उस सत्ता का कोई मायने नहीं होता है। हम उस गांव में भी चलेंगे, किसानों से भी बात करेंगे, लेकिन आपको छोड़े जाते हैं जयप्रकाश नारायण संस्थान की कुछ मीठी यादों के साथ। आप बने रहिए Bihar Samvaddata के साथ। हमें दीजिए इजाज़त। हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज को लाइक कीजिए। नमस्कार।